अरे क्रिश्णा मैंने आज ही एक जोक पड़ा कि किसी ने साउथ इंडिया में बोला कि जो सनातन धर्म है यह तो एक बिमारी है यह तो मलेरिया है यह तो डेंगू है बिमारी है ऐसे लोगों से जिनको यह आपनों विश्वास है कि हम शायद पूरे भारत में चाह जाएंगे और धेरे दरेकर पूरे दुनिया में चाह जाएंगे क्या ऐसे होने वाला है नहीं आसा बिलकुल नहीं होने वाला है लेकिन जब ऐसी शक्तियां जब mitigate होती हैं कमजूर होती हैं तो तडप में आकर एसी बात भूल जाते हैं यह तडप है मरने से पहले की और कुछ नहीं ऐसी communities, ऐसे लोग और उनकी सड़ी हुई anti-Hindu, anti-sanatani ideologies, यह कब तक ठहरने वाली हैं वेल, लंबी ठहरने वाली नहीं है because the good news is that कि आज हमारे सनाती लोग जग रहे हैं the Hindus are waking up अक्सर ऐसे लोग सनातन धर्म को भले ही डेंगू से मलेरे से compare करते हैं पर आप तो डेंगू और मलेरिया का भी उन्मूलन नहीं कर पाए तो सनातन धर्म का हम कैसे उन्मूलन करेंगे सनातन धर्म का वैसे मतलब होता है that which is beginningless यानि कि जिसकी शुरुवात भी नहीं है जिसका अंत भी नहीं है यानि कोई डेट ट्रैक नहीं कर सकते इस तारीक को सनातन धर्म शुरू हुआ इस तारीक तक तो ऐसी कोई तारीक ही नहीं है तो भला इसको मिटाएंगे कैसे सनातन means eternal तो इसलिए ये तो था है और रहेगा बीच में जिदने का धर्म है वो पैदा होते हैं राइस पे आते हैं पीक पर आते हैं पावर लेकर कर आते हैं फिर जिदने पावर लेस भी होते जाते हैं तो किसी की उमर है 2000, किसी की उमर है 1500 साल किसी की 600 साल, किसी की 800 साल, 900 साल लेकिन ना इन में सनातन धर्म जो है वो तो beginningless है, और endless है तो क्या सनातन धर्म का उन्मूनन हो सकता है ये impossible है अकसर ऐसी statement जो बोलते हैं It is well scripted statement and that to publicly declared statement नहीं ऐसे नहीं कि emotional outburst में आकर यह बोल गए, ऐसा नहीं है, it was well scripted statement, ताकि ऐसा narrative create किया जा सके, that yes, सनातन धर्म का उन्मूलन होने वाला है, तो इसलिए आओ हम convert हो जाते हैं, narrative, that's it, और कुछ नहीं, लेकिन जिस तरह से गलत narrative create किया जाते हैं, तो सक्त के प्रकाश में, ऐसे काले narrative, ऐसे dark narrative, इनको mitigate भी किया जा सकता है, और इस वीडियो के अंदर, हम कुछ ऐसे ही facts आपके साथ share करने वाले हैं, No doubt, सनातन धर्म के अंदर बिमारियां रही हैं, बिल्कोल रही हैं जी, चुवा चूत, उची जाती, नीची जाती, रहा हैं, हम भी confess करते हैं इस बात को, पर हम यह वानके चलें, यही सनातन धर्म का मूल विशय है, यही उसका core है, यही उसका essence है, नहीं है, सम दृष्टी, समभाव और सबको साथ लेकर चलने वाला है, सनातन धर्मा, लेकिन हां, कुछ ऐसे लोग रहें, जो की रूडिवादी थे, यहां फिर आध्यात्मिक शिक्षा में ट्रेंड नहीं थे, ऐसे लोगों ने चुवा चूँ, दूची जाती, नीची जाती वारा किया, लेकिन दबाई ले आएंगे, ने ठीक कर देंगे, और आज ये ठीक हो भी रहा है, एक समय था कि कुछ मंदिरों में सिर्फ भ्रहमन ही आ सकते थे, शूदरों का जाना अलावड नहीं था, लेकिन आज कितने ही सनातन धर्म के मंदिर हैं, including the Hare Krishna temples, जहां पर बिना किसी भेद भाव के सभी आते हैं, अमीर हो, गरीब हो, ऐसे हो, ऐसे हो, तैसे हो, काले हो, गोरे हो, गेरवे हो, स्री हो, पुरुष हो, जवान हो, गूरे हो, देशी, विदेशी, North Indian, South Indian, everyone without discrimination, they can come to the temples, have Darshan of the Lord, dance and sing on the कीर्टन, hear Hari Katha, have Krishna Prasadam, without any discrimination, तो इसी लिए वो जो बिमारी रही थी, वो ठीक भी हो रही है, सो जब विमारी थी, तो कहीं ऐसे मंदिर थे, जो कि ऐसे रूड़ीवादी मंदिर थे, जो कि दब भी गए थे, उनके उपर कुछ और विबादित धाचे खड़े भी हो गए, और ऐसे करीब 40,000 विबादित धाचे हैं, मंदिर नीचे दब गए, उपर not a small number पर ऐसा होगा निशी तुरूप से क्योंकि अब पूरे जगत के अंदर जो वेव है वो धर्म की वेव है and when I say धर्म, it means quote-unquote, सनातन धर्म हमारे सनातन धर्में अगर आप देखेंगे कास सिस्टम इस नो वेर मेंशन हर एक की अपनी ड्यूटी है कोई उची जाती नीची जाती नहीं है जो ब्रहमन है वो शिक्षक हुआ करते हैं बैसे के लिए और शिक्षा देंगे इसको ब्रहमन शत्रे वैशी शूदर सबको शिक्षा देंगे शत्रे रक्षा करते थे, किसके रक्षा करेंगे? ब्रामट शत्रे वैशे शुदर सब की रक्षा करेंगे वैश वो employ करते थे यानि finances देते थे, resources देते थे किसको देंगे ब्रामट शत्रे वैशे शुदर जो शुदर थे, वो सब प्रकार की कामों का execute क्या करते थे, किसके काम execute करेंगे ब्रह्मण श्यत्रे वैश्य शूद्रे यानि सब एक दूसरी की सेवा करते हैं इस प्रकार से mutualism में बेस था हमारा सनातन धर्म, हमारी सनातन संस्कृति तो इसले उची जाती नीची जाती वास नेवर एवर पांट वार कल्चा लेकिन हाँ, डिसीज रही, लेकिन डिसीज गायब भी हो रही है, कुछ जिए आजी बची हुई है, no doubt we know that, लेकिन ये भी धीरे-धीरे करके कट चाहेगी, और तो ऐसे लोग जो कि एंटी सनातनी हैं दे में हैं, विरियस काइड ओफ टूल्स अगेंस सनातन धर्म, like for example, दरविडियन फिलोसफी, कि एश्री मूल निवासी, तो हम दरविडियन रहे हैं, ये कहां से आगए ये ब्रामण वारा, ये असल में बहार से आ गया है, ओगाड, तो जितने भी ऐसे लोग हैं, जो ऐसी फिलोस्टी से इंफ्लूएंस हैं, हाँ, जोड के हमारी विंती हैं, अरे बाबा, हम सब पहले से परिवार में एक थे, और रहे हैं और रहेंगे, तो ऐसे लोग जो कि हमें फूट डालने वाले हैं, ऐसे लोगों का ना उनमुलन हुआ था, ना हुआ है, ना फ्यूचर में कभी होगा, हमारे देश की संस्किती को उखाडने के लिए 500 साल की महनत हुई है मुगलों के द्वारा, 200 साल की महनत हुई है, ब्रिटिशन्स के द्वारा, उसके बाद भी कहीं सरकारों ने बड़ी कोशिश की है, ले आर के बल पे, जी हाँ, जैसे for example, Will Smith, Angelina Jolie, Sylvester Stallone, the famous Bollywood star, Steve Jobs from Apple, Iron Man Robert Downey Jr., Mark Zuckerberg, the founder of Facebook, Julia Roberts, the versatile actress from Hollywood, इसके अलावा अगर हम पॉलिटिक सी दुनिया में देखें तो, UK के प्राइम मिनिस्टर रिशी सुनाक, और अब USA के होने वाले Presidential Candidate है, या at least Vice Presidential Candidate है, जिनका नाम है विव करते हुई तुलसी गबाड, और ऐसे कई सारे politicians हैं, जो कि आसनातन धर्म से influence हो रहे हैं, बलकि हमारे प्राइम मिनिस्टर अगर अफरीका पहुंचते हैं, तो उनका स्वागत होता है, तो चरन चू करके होता है, जी हम भी मूल रूप से, इसी संस्क्रिती से हैं, इस तरह स पचास हजार लोगों ने इंडोनेशिया में हिंदु़िजम को स्विकार किया, इंडोनेशिया की फ्लाइट का नाम क्या है, वेल, गरूडा एरलाइन्स, ये नाम तो हम इंडिया में नहीं रख पाएंगे, रखेंगे तो फिर हमारे सेकुलर वादी ख़ले हो जाएंगे, लेकिन इंडोनेशिया की फ्लाइट, वेल, वो है गरूडा एरलाइन्स, गणेशी की तस्वीर मिलती है हमको इंडोनेशिया की करंसी की उपर, और इंडोनेशिया की नेवी का स्लोगन संस्कृत में है, जो है जलस्य, एव, जयमहे, लेकिस आल विक्ट्री ओवर दी ओशन, लेकिन का से आ रहे है, संस्कृत लेंग्विज से आ रहे है, तो एक ऐसा देश जहाँ पर की सारी पॉपॉलिशन, मुसल्मान है, एवन वहाँ पर भी हमें हिंडू रूट्स मिलती है, और आज वो रूट्स पहल रही है, और रूट्स पहलते फुल फ्लजट्री बनने की त आशिरवाद रहा है, तो एक वैटिकन सीरी अगर फलपूर रहा है, तो आशिरवाद शिवजी का है, उनको स्विकार कलो ना, खुशर हो गया आप लोग, इसी परकार से घाना के अंदर बारा हजार हिंदू थे, इन वेरी शॉर्ट इंटर्वल अफ टाइम, वहाँ पर हो इसी परकार से तंजानिया जैसी देश भी है अफ्रिका के अंदर, जहां पर लोग हिंदू इल्जम को स्विकार कर रहे हैं, अफ्रिका के अंदर ये मुंदारी कम्यूनिटी भी है, जो कि काव प्रटेक्शन को ले करके बहुती ज़दा ऑपसेस्ट, अगर कोई गवाँ मा इसलिए कुशाइट करके भी एक कम्यूनिटी है, जो कि कुश के डिसनेंट्स माने जाते हैं, इसलिए मौरिशस के फादर आफ नेशन जिनका नाम है, सीवु सागर राम गुलाम, यानि राम जी के गुलाम, राम जी के दास, ये तो वहां के फादर आफ नेशन है, इन वहां, विहार से, यूपी से कहीं लोग थे, जो कि प्रिटिशन ने उनको भेजा as slaves to African countries and मौरिशस as well, इसलिए हिंदू ओरिजिन के लोग तो आज हम दिखते हैं, आफरिका में भी हैं, मौरिशस में भी हैं, युगांडा के अंदर सिर्फ 30,000 हिंदू हैं, लेकिन ये यु सनातन धर्म की संस्रिती की सुंदरता को देख करके, उसी पविदरता को देख करके, उसे कल्चर को देख करके, अपने आप आ रहे हैं, सनातन धर्म के अंदर, so in Africa, the fastest growing religion is, सनातन धर्म, इंपर रशिया के अंदर करीव साड़े तीन लाख लोग हिंदू हैं, और 90% वहां के लोकल रशियन हैं, yes, तो रशियों का देश रहा है, रशिया, in fact, रशिया के अंदर, fastest growing religion है, सनातन धर्म, आप कहीं सारे वीडियो देख सकते हैं, यूट्यूब के अंदर, जहां पर ये रशियन डिवोटीज, जिहां, वहां के लोकल डिवोटीज, हरी नाम संकीरतन में न यूरप, तो इसने ऐसे लोग जो कि यूरप में ट्रांस्माइडर करते हैं, और वहां पर बहुत दिखतें करते हैं, हुरदंग वाजी करते हैं, तो ऐसे में solution भला कहां से मिलने वाला है, वेल, पूरी दुनिया अगर शांती में तरीके से चीजों को सुलजाना चाहती है, तो एक ही धर्म है, जिसकी श्रण में सब जाना चाते हैं, और वो है सनातन धर्मा, so many of the prime ministers and presidents of various countries are seeking help and guidance of India, सनातन संस्कृती कि किस प्रकार से ये anti-social elements को, हुरदंग वाजी वाले elements को diffuse किया जाए, because in India we are taking care of them nicely, आज इसकौन के पूरी दुनिया भर में साड़े 600 से जाधा मं जहाँ पर Hare Krishna devotees को invite किया जाता है, कि आप आए किर्थन करें, we'll have our Sunday mass, we'll have our Sunday prayers, but before that we'll have Hare Krishna किर्थन, कई ऐसे मुसल्मान देश भी है, जहाँ पर की मुसल्मान औरतें, राम जी का नाम ले रहे हैं, आए देखिए इस clip को, और एक और बड़ा इंट्रस्टिंग वीडियो हमारे पोडोसी देश का, जहाँ पर की सेलंडर 15,000 उपे का मिल रहा है, वहाँ पर भी ऐसे लोग हैं, जो कि Hare Krishna का कीर्थन करते वे नाच रहे हैं, ये देखिए सुन्दर सा वीडियो, In fact, भारत के अंदर, यहाँ पर गीता कॉमपटिशन जब हमने और्गनाईज किया था, उसमें फर्स्ट रैंक लेकर के आने वाली थी एक मुस्लिम लड़की, और उसमें बोला, मेरे को भगोदीता पढ़के इतना अच्छा लगा, कि मैं सारे हिंदू भाईयों से और बहनो लेकिन वहाँ पर करीब 80,000 Hare Krishna devotees हैं, although there is no temple, peacefully they are nicely practicing Hare Krishna religion, in fact, कहीं ऐसे Chinese हैं, जो कि आज प्यूर वेजिटरियन हैं, शुद्शाकारी भोजन पाते हैं, बहुआन को भोग लगा करके पाते हैं, किर्तन करते हैं, using Chinese instruments as well. So very melodious and unique kind of Keetans we get to hear from the devotees from China, वहाँ के देश ने खुद अपने publication house से, श्रीमत भगवदीता, श्रीमत भागवदम का publication कराया है, लोग पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं, सवाल पूछने हैं, और सारी queries को resolve कर रहा है, सनातन धर्वा, बलकि इसकॉन को कहीं सारे ऐसे मंदिर मिल गए उन चर्चिस के रूप में, जो कि बियाबान खाली पड़े थे, बेंच की उपर इतनी मोटी धूल थी, इनफैट, जीसस क्राइस की उपर भी धूल जमी भी थी, और हमारे हिंदू भाई लोग गए, और जीसस क्राइस की उपर की सारी धूल अटाई हूँ, बेंचिस भी सा तो इसे हमने का धूल भैन, तो थोड़ा साफ हो, और जो लोग भूल गए है इस धूल के अंदर प्रभू को, उसको रिवाइव करेंगे हम in the form of a Hare Krishna temple, और सनातन धर्व की खास बात ये भी है कि जहां भी हमारा सनातनी भाई जाएगा, वो चाहाए अमेरिका में जाए, यॉ उसको और बहतर देश बना देते हैं, a better America, a better Europe, a better China, a better Africa, क्योंकि वहां की economy में भी contribute करते हैं, साथ ही culturally भी contribute करते हैं, तो हिंदू जहां भी गया है, वहां पर समरिद्धी ही आई है, इंपर जहां समरिद्धी नहीं है, जैसे टर्की, टर्की जैसे देश भी हैं, जो कि भार is bothered, take help. So, ऐसे उदार हिर्दे की संसिती वाला है, सनातन धर्मा, तो भला इसको क्या होने वाला है, इसको कुछ नहीं होने वाला. In fact, USA के अंदर, वहां की the national average है, of the graduates, is 40%. लेकिन, of the Indians who are staying in USA, उनकी national average है, of the graduates, 78%. Post graduates की जो national percentage है, वो है 3%. और national average of the Hindus who are staying in USA, is 40%. इसलिए हम देखते है, USA के अंदर, कई बड़ी-बड़ी companies है, जिनके CEO, CFOs, Board of Directors, Chairpersons, are actually Hindus. And here goes the list. Life, for example, Microsoft में Satya Nadella है, Alphabet Google में Sundar Pichai है, Novartis में Vasanth Narsingham है, इसके अलावा, Adobe, IBM, Starbucks, Vortex Pharmaceuticals, London's Design Systems, VMware, Arista Network, Reality Income Corporation, Well Tower, and Phase Energy, HubSpot, Water Corporation, Zscaler, NetApp, Nodon Corporation, Match Group, GoDaddy, और ऐसी कितनी ही companies हैं, जहाँ पर CEOs हैं, decision makers हैं, तो वहां हमारे Hindu भाई लोग ही हैं. Because Hindu, Sanatani, जो रिक्ती हैं, एक महन्ती रिक्ती हैं, आलस नहीं करता हो, इसे जहाँ भी जाता है, वो contribute ही करता है, तो चाहिए कोई भी देश हो, लेकिन वहाँ पड़े लिखे लोग, महन्ती लोग भला कौन हैं, हमारे Sanatani, भाई, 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 भाई ही हैं, वो जाते हैं, वहाँ contribute करते हैं, और उस देश को खिला देते हैं, आगे बढ़ा देते हैं, चाहिए. एकौनमी की दिश्टी कोंड से हो, या कल्चर की दिश्टी कोंड से हो, भाई-चारी की दिश्टी से, तो Sanatana dharm has been so accommodating. Zoroastrians अपने देशें फ्लरिश नहीं कर रहे हैं, कों से देशें फ्लरिश कर रहे हैं? वेल जहां Sanatana dharm है, that is India. इसके लाव पार्सी community, where is it flourishing? It's in India, जहाँ पर Sanatana dharm है. In fact, Muslims हो या Christians हो, उनको बिना किसी भेद भाव के education, या कोई भी और फेसिलिटी मिलती है, तो बहला कहां मिलती है, Sanatana dharm के अंदर. So Hindu has been very very accommodating, लेकिन जिनको accommodating करते हैं, उन्हीं में से कुछ ऐसे बांगडू बटूरे निकलते हैं, बस, हमारी percentage हो गई है, अब बस, अब हमें हिंदों को हटाना है, अरे बटूरे इंसान, तू भी हिंदू था, yes, तेरे बाप दादा प्रदादा कहीना कि वो हिंदू थे, वो convert हो लिए, यहां तो बंदू की नोक पर, यहां तलवार की धार पर, यहां पर तरी घर के बार हैंद भाप लगा दिया, यहां तरी भाई यहां बहन की किसी की नौकरी लगा दी, ठीक है, हम छोड़ रहे हैं सनातन धर्म को, वो छोड़ दिया, उसके बाद हमें लगा, yes लोग हैं, हमारे भक्त हैं, यह सब के सब जग चुके हैं, आज हिंदू सोया नहीं है, अब वो अंगड़ाई लेते हुए तयार हो गया, जी कौन है, जी बहुत हो गया, साड़े साथ सो साल की साड़े साथी ओवर होगी, अब तुमारी साथी आने माली है, इसलिए जितने पर संथिन Ingaard के लो नोग है, हिंदू है, आज वो जग रहे हैं, तो इसलिए उन्मूनन होने वाला है, पल्कुल भी नहीं होने है, जैसकि त तृवरी भाला जी में एक भक्त था, जो कि वोर था वे highness अठ्ट्रवणा, घुए औ गोविंदा, घुविंदा, जैसे कि तुर तो गार्ण दरूग दिया है, शोर्म बचा, लेकिन जिनका तीर सल है, उनिका तो नाम ले रहूं है, नहीं, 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 क्यों, क्योंकि हम लोग इसके लावा, हिंदूजम को लेकर के बहुत सारी भषवाणियां भी की गई है, इसके लोगए नहीं, नहीं, क्या कहा? बेलिस अली टुक पार पीस और किस्टे एंए रिकार इस्टोरा इज कि अर्बार्ट वेल्ट नेजिए अठाथ इस प्रश्टीज पार बिल्यूज को तरे इसे प्रेटिस अप्रॉड धूर्ट निरू अपने हैं लूज्सिंग अंटिट लिख इस लुग्टीज अब्थूस The religion of the learned is equal to that of Hinduism. Albert Einstein ने बुला, he does that the Jews cannot do. He did it with knowledge and energy. But only Hinduism has the power to lead and peace. Similarly Bertrand Russell ने बुला, I read about Hinduism. I feel that this is the religion of mankind all over the world. Hinduism spread throughout Europe. Many scholars studying Hinduism will appear in Europe. One day the situation will develop where only Hindus will lead the world. So आज पूरी दुनिया सनातन की और भला क्यों जा रही है? तो क्या कारण है? इसका बहुत बड़ा कारण यह है कि Abrahamic Religions के अंदर सवालों के जवाब नहीं है. Basic questions like reincarnation. Reincarnation होता है बिलकोर. It's a well-proven fact, scientifically proven fact. लेकिन Abrahamic Religions के अंसार एक ही जनम होता है. बस यह जिवन है, यहाँ तो जननत है, यहाँ जहन हो मैं बस, that's it. So reincarnation just a basic concept. The existence of soul, the qualities of soul, the source of soul, the source of suffering, no explanation. Law of karma, no explanation. The form of God, no explanation. The qualities of God, the activities of God, reciprocations of God, no explanation. जब इस प्रकार के basic concepts भी दुनिया के धर्म अंसर नहीं कर पाते, then come Sanatana Dharma, sir. We have all the answers to all the questions on the planet. मैं एक समय भारत वार्श के एक स्टेट में थाँ और महाँ पर मैं एक क्रिश्चन पादरी को सुन रहा था, जो के अपनी को अंगरिशन को अट्रस कर रहे थे. और उन्हेंने में को देख ले कि मैं भी दूर खड़ावा हूं और मैं सुन रहा हूं के लेक्शर को. तो उन्हेंने क्या बोला? बड़ा इंटरस्टिंग बोला. उन्हेंने बोला, well, anything and everything apart from Jesus Christ is coming from devil, including those Hare Krishnas who have all the answers to all the questions on the planet. So, Hare Krishnas are coming from devil, लेकिन उसने एक तारीफ भी कि हमारी. Sanatana dharm has got all the answers to all the questions on the planet. So, कहिना कि जो spiritual seekers है, genuine spiritual seekers है, ऐसे लोग जो आपने सवालों के जवाब ढूने के लिए निकलते हैं, तो Sanatana dharm के अंदर उनको logical, sensible, scientific, heart-transforming answers विलते हैं. और इसले हम देखते हैं कितने ही intellectuals, बुद्धी जीवी लोग आ रहे हैं आज Sanatana dharm के अंदर. So, कितने ही ex-dharm का नाम, लगाली जाप, now they are coming to Sanatana dharm, because Sanatana dharma educates them rightly. Like it's Kaan के अंदर, there are so many educational programs. Whether through internet, morning bhagatam classes, evening bhagadita classes, 7-day bhagadita courses, crash courses on spirituality, so much is happening. क्योंकि सारे सवालों के जवाब देता है Sanatana dharma. Second, आज पूरी दुनिया के अंदर, kola halmacha हुआ है, तो second reason why people are coming to Sanatana dharma is, most peaceful religion. शांति प्रिय है ये धर्म. येतने लोगे बिचायन आत्मा हैं ना, जब Sanatana dharma आते हैं, एकदम से ना, settled. Cautiousness में, settled. लेकिन शांति माता जी, शांति माता जी, शांति माता जी बोलती है, जी मैं Sanatana dharma के पास ही रहती हूँ, आना है तो यहाँ पर आजाओ. तो कहीं समझदा लोग जो की चाहते हैं, शांति माता जीवन, they are coming to the fold of Sanatana dharma. Third reason is that, that world political powers are now getting influenced by Sanatana dharma. और इसको lead कर रहे हैं हमारे दर्शे ग्लोरियस प्राइम मिनिस्टर, नरेंद्रम मोधी जी. और रही के आशिर्वाद से आगे हम देखें सक्सेशन में, योगया आतिनाज जी और हिमत बिस्वाजी आसे कई political leaders हैं, जो कि Sanatana dharma का जंडा लेके चड़ रहे हैं, और आज कहीं न कहीं हमें गर्वित महसूस करा रहे हैं, तो लोग देख रहे हैं, well, Indian leaders are no more Indian leaders, they are world leaders now. So people are taking their advises as well. और जब advice देगें तो कहीं न कहीं, एक student का attitude लेकर के आएंगे, जब student का attitude लेकर के आएंगे, तो उस धर्म को भी स्विकार करेंगे, जिसकी पताखा लेकर के हमारे political leaders चल रहे हैं, तो इसलिए हम देखते हैं, पुरी दुनिया के अंदर एक रुजान आया है धर्म की और, which is being led by our glorious leaders, leaders of सनातन धर्म. तो जितने भी ऐसे लोग हैं, जो की मानते हैं, सनातन धर्म जो है एक तरह की बिमारी है, कोई वैक्यूम क्लीन आता हो और उसको मूमें लगा है, और इसलिए से वो निगिटिविटी को भार निगा ले, और सनातन धर्म को असविकार करें, साथ बंडिया में गुरु आयर भी है, महाँ पर बाला जी भी है, अरे ठाकुर जी कितने सारे मंदरे साथ चन्ने में, शरण में जाये प्रभू की, और खुशी-खुशी जिवन में पता है, ऐसे रोश भरे, अक्रोश भरे, और एंटी-सनातनी आईलोजी को लेने वाई लोग है, ऐसे लोग भी दुखी रने वाले हैं, और जो उनके अनुगत है ना, वो भी दुखी रने वाले हैं, because now the wave is of dharma, dharma means sanatana dharma, so that's why it is not going to be eradicated, rather it is going to become more and more deep, so best is that, become part of it and be happy. Thank you very much, Hare Krishna. झाले हैं,